शैव तथा भागवत धर्म नोट्स। भागवत धर्म से वैष्णव धर्म का विकास हुआ। परंपरा अनुसार इसके प्रवर्तक वृष्णि यानी सातवीं वंश वंशी कृष्ण थे। छांदोग्य उपनिषद और तैत्तिरीय आरण्यक के अंतिम वंश में उन्हें देवकी पुत्र कहा गया है। इन्हें घोर अंगिरस का शिष्य बताया गया है। कृष्ण के अनुयायी उन्हें भगवत भगवत पूज्य कहते हैं। इस कारण उनके द्वारा प्रवर्तित धर्म की संज्ञा भगवत भागवत से हो गई है। ऋग्वेद में विष्णु का उल्लेख आकाश के देवता के रूप में हुआ है। उत्तर वैदिक काल में तीन प्रमुख देवता प्रजापति, रुद्र एवं विष्णु थे। विष्णु को लोग पालक एवं रक्षक मानने लगे। पतंजलि ने वसुदेव को विष्णु का रूप बताया है। विष्णु पुराण में भी वसुदेव को विष्णु का एक नाम बताया गया है। इस प्रकार जब कृष्ण विष्णु का ताद तादात्म्य नारायण से स्थापित हुआ, तब वैष्णव धर्म की एक संज्ञा पांचरात्र धर्म हो गया। भागवत धर्म तथा वसुदेव वसुदेव की पूजा का उल्लेख महर्षि पाणिनि ने किया हो, किया है। उन्होंने वसुदेव के उपासकों को वासुदेवक कहा। यह धर्म प्रारंभ में मथुरा एवं उसके आसपास के क्षेत्र में प्रचलित था। यूनानी राजदूत मेगास्थनीज के अनुसार सूरसेन मथुरा के लोग हेरकालीज के उपासक थे। हेरकालीज से तात्पर्य वासुदेव कृष्ण से ही है। मथुरा से इस धर्म का प्रसार धीरे धीरे भा, भारत के अन्य भागों में हुआ। भागवत धर्म से संबंध प्रथम उपलब्ध प्रस्तर स्मारक विदिया विदिशा सॉरी विदिशा बेसन नगर का गरुड़ स्तंभ है। इससे पता चलता है कि तक्षशिला के यवन शासक एंटियालकिड्स का राजदूत हेलियोडोरस ने भागवत भागवत धर्म ग्रहण किया तथा इस स्तंभ की स्थापना करवाकर उसकी पूजा की। इस पर उत्कीर्ण लेखों में हेलियोडोरस को भागवत तथा वासुदेव को देव देवदेवस अर्थात देवताओं का देवता कहा गया था। अपोलोडोटस के सिक्कों पर सबसे पहले भागवत धर्म के चिन्ह मिलते हैं। महाक्षत्रप यानी सो सोडा षोडशकालीन मोरा मथुरा यानी पाषाण लेख में पंचवीरों संकर्षण, वासुदेव, सांब तथा अनिरुद्ध की पाषाण प्रतिमाओं को मंदिर में स्थापित किए जाने की उल्लेख मिलता है। कुषाण शासक हुविष्क तथा वासुदेव द्वारा विष्णु पूजा का पता चलता है। गुप्त नरेश वैष्णव मतानुयायी थे तथा उन्होंने इसे अपना राजधर्म बनाया। अधिकांश गुप्त शासक परमभागवत की उपाधि धार धारण करते हैं। विष्णु का वाहन गरुड़ गुप्त शासकों का राजचिन्ह था। मेहरौली के स्तंभ में लेख लेख उल्लेख मिलता है कि चंद्र नाम के राजा ने विष्णुपद नाम का पहाड़ी पर विष्णु ध्वज की स्थापना करवाई थी। स्कंदगुप्त के भीतरी भीतरी स्तंभ लेख गाजीपुर में गाजीपुर में विष्णु की मूर्ति स्थापित किए जाने का उल्लेख है। जूनागढ़ लेख से ज्ञात होता है कि चक्रपाली चक्रपालित ने सुदर्शन झील के तट पर विष्णु की मूर्ति स्थापित करवाई थी। देवगढ़ की मूर्ति में विष्णु को शेषनाग का शय्या पर विश्राम करते हुए दिखाया गया है। अमर सिंह ने अपने ग्रंथ अमर कोश में विष्णु के थर्टी नाइन उनचालीस नामों का वर्णन किया है। वेगी के पूर्वी चालुक्य शासक वैष्णव मतानुयायी थे। गुप्तों के समान ही उनके, उनका राज चिन्ह गरुड़ था। राष्ट्रकूट नरेश दंती दुर्ग ने एलोरा में दशावतार का प्रसिद्ध मंदिर बनवाया था। इस मंदिर में विष्णु के दस अवतारों की कथा मूर्तियों द्वारा दर्शाई गई है। क्षेमेंद्र रचित दशावतार चरित्र में विष्णु के दस अवतारों का वर्णन मिलता है। अलवार संतों द्वारा दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार किया गया। अलवार संतों की संख्या बारह बताई गई है। इसमें विशेष रूप से उल्लेखनीय पोयगई यानी पोयकई पूडम पे तिरुमंगई अंडाल नम्मालवार आदि। अलवार संतों को एकमात्र महिला साध्वी अंडाल थी। चोल काल में वैष्णव धर्म के प्रचार का कार्य अलवारों के स्थान पर आचार्यों ने किया। आचार्य परंपरा में प्रथम नाम नाथ मुनि का लिया जाता है। इसे मधुर कवि या शिष्य बताया जाता है। इन्होंने न्याय न्यायतत्व की रचना की। पुराणों में विष्णु के अलवारों की संख्या अलग अलग है। श्रीमद् भगवद गीता पुराणों के प्रथम स्कंद में बाईस, दूसरे में तेईस आदि विष्णु के प्रचलित अवतार है। मत्स्य, कूर्म अथवा कच्छप, वाराह, नृसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध एवं कल्कि कली अवतार भविष्य में होने वाले भगवान विष्णु के दैत्यराज हिरण्याक्ष का वध करने के लिए वाराह रूप में धारण किया था तथा उनके चंगुल से धरती को छुड़ाया। ऐसी कल्पना की गई है कि भगवान विष्णु हाथ में तलवार लेकर श्वेत अश्व पर सवार होकर पृथ्वी पर अवतरित होंगे। भगवान भागवत तथा पांचरात्र धर्म में वासुदेव कृष्ण की उपासना के साथ ही तीन अन्य व्यक्तियों की उपासना की जाती है। इनके नाम है संकर्षण यानी बलराम, वासुदेव और रोहिणी के उत्पन्न पुत्र थे पुत्र प्रद्युम्न यानी कृष्ण और रुक्मिणी के उत्पन्न पुत्र और अनिरुद्ध प्रद्युम्न के पुत्र थे। इन चारों को चतुर्व्यूह की संज्ञा दी जाती है। वायु पुराण में इन चारों के साथ सांब यानी कृष्ण और जामवंती से उत्पन्न पुत्र को मिलाकर पंचवीर कहा गया। भगवान भागवत संप्रदाय में नवधा भक्ति का विशेष महत्व है। वैष्णव धर्म के प्रमुख आचार्य है रामानुज, मध मध्वाचार्य, वल्लभाचार्य, चैतन्य आदि। वैष्णव धर्म के संबंधित प्रमुख मंदिर है जगन्नाथ मंदिर, यह पुरी में है, उड़ीसा में है। दशावतार मंदिर देवगढ़ यानी उत्तर प्रदेश में। विष्णु मंदिर तिंगवा मध्य प्रदेश में है। विष्णु मंदिर एरन मध्य प्रदेश में ही है। द्वारिकाधीश मंदिर मथुरा उत्तर प्रदेश में है। द्वारिकाधीश मंदिर द्वारिका गुजरात में है।
शिव से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहा जाता है। शिव के उपासक को शैव कहा जाता है। शैव धर्म भारत का प्राचीनतम धर्म है। इसका संबंध प्राग ऐतिहासिक युग तक है। सिंधु घाटी के लोग शिव की पूजा करते थे। इनका प्रमाण मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मुद्रा है जिस पर योगी की आकृति बनी है। योगी के सिर पर एक त्रिशूल जैसा आभूषण है तथा इसके तीन मुख है। मार्शल महोदय ने इसे शिव से संबंधित संबंधित किया है। ऋषभ देव में शिव को रुद्र कहा गया है, जो अपनी उग्र उग्रता के लिए प्रसिद्ध है। रुद्र को समस्त लोकों का स्वामी वाजसनेयी संहिता के शतरुद्रीय मंत्र में कहा गया है। अथर्ववेद में उन्हें पशुपति, भर्ग, सर्व भूपति आदि कहा गया है। पतंजलि के महाभाष्य से पता चलता है कि दूसरी सदी ईसा पूर्व में शिव की मूर्ति बनाकर पूजा की जाती थी। महाभाष्य में शिव के निम्नलिखित नामों का उल्लेख मिलता है। ये प्रमुख नाम है रुद्र, महादेव, गिरीश, भव, सर्व, त्र्यंबक आदि। कुषाण शासकों के लिए सिक्कों पर शिव, वृषभ और त्रिशूल की आकृतियाँ मिलती है। उदयगिरी गुहा लेख से पता चलता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के प्रधानमंत्री वीरसेन ने उदयगिरी पहाड़ी पर एक शैव गुफा का निर्माण करवाया था। कुमारगुप्त प्रथम के समय में खोह तथा कर्म करमदंडा में शिवलिंग की स्थापना करवाई गई थी। गुप्त काल में नचना कुठार में पार्वती मंदिर का तथा भूमरा में शिव मंदिर का निर्माण कराया गया था। कालिदास ने कुमार संभव में शिव की महिमा का गुणगान किया। चंदेल शासकों द्वारा खजुराहो का प्रसिद्ध कंदरिया महादेव मंदिर निर्मित कराया गया था। राष्ट्रकूटों के समय में एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर निर्मित किया गया था। पल्लव काल में शैव धर्म का प्रचार प्रसार दक्षिण भारत में नयनारों द्वारा किया गया था। नयनार संतों की संख्या तिरसठ है। इसमें तिरुज तिरुज्ञान सुंदर सुंदर मूर्ति सम सब संबंदर अप्पार मन्निक मन्निक वाचगर आदि के नाम उल्लेखनीय है। इनके भक्ति गीतों को एक साथ देवारम में संकलित किया गया है। दक्षिण भारत में चोल शासक शिव के अन्य उपासक थे। चोल शासक राजराज प्रथम के तंजौर में बृहदेश्वर अथवा राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। कु कुलोतुंग प्रथम एक कट्टर शैव था। इसने शिव के प्रति अतिशय श्रद्धा के कारण चिदम्बरम मंदिर में स्थापित विष्णु की प्रतिमा को उखाड़ कर समुद्र में फेंकवा दिया था। शैव धर्म से संबंधित देश के विभिन्न भागों में स्थित द्वादश ज्योतिर्लिंग है। सोमनाथ, नागे नागेश्वरनाथ द्वारिका के समीप है। केदारनाथ, काशी विश्वनाथ जो वाराणसी में है। वैद्यनाथ महा महाकालेश्वर जो उज्जैन में है। ओंकारेश्वर जो मध्य प्रदेश में है। भीमाशंकर जो पुणे में है। त्र्यंबकेश्वर जो नासिक में है। घृष्णेश्वर और घुमरेश्वर जो राजस्थान में है। मल्लिका अर्जुन जो आंध्र प्रदेश में है। रामेश्वरम जो तमिलनाडु में है।
वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है। ये है शैव, पाशुपत, का कापालिक एवं का, कालामुख। पाशुपत संप्रदाय की उत्पत्ति इसी ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में हुई थी। पुराणों के अनुसार इस संप्रदाय की स्थापना लकुलिश अथवा लकुली नामक ब्रह्मचार्य ने की थी। इस संप्रदाय के अनुयायी लकुलिश को शिव शिव का अवतार मानते हैं। काली कापालिक संप्रदाय के उपासक भैरव को शिव का अवतार मानकर उसकी उपासना करते थे। इस मत के अनु अनुयायी सूरा का सेवन करते हैं और मांस खाते हैं। शरीर पर शमशान की भस्म लगाते हैं तथा हाथ में नरमुंड धारण करते हैं। भवभूति से मालती माधव नाटक से पता चलता है कि श्री शैल नाम का नाम का स्थान कापालिकों का प्रमुख केंद्र था। कालामुख संप्रदाय अति मार्गी होने के कारण शिव पुराण में इसके अनुयायियों को महाव्रतधर कहा गया है। शैव धर्म का ही एक संप्रदाय लिंगायत अथवा वीर शैव था। इसका प्रचार बारहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में व्यापक रूप से हुआ। वसव को इस संप्रदाय का संस्थापक माना जाता है। शैव धर्म का एक नया संप्रदाय कश्मीर में विकसित हुआ। यह संप्रदाय शुद्ध रूप से दार्शनिक या ज्ञान ज्ञान मार्गी था। ना नाथ पंथ संप्रदाय दसवीं सदी के अंत में मत मतेंद्र नाथ ने चलाया। इसमें शिव को आदिनाथ मानते हुए नौ नौ नाथों को दिव्य पुरुष के रूप में मान्यता प्रदान की गई। बाबा गोरखनाथ ने इस मत का अधिकार प्रचार प्रचार प्रसार किया। शैव धर्म से संबंधित शैव धर्म से संबंधित प्रमुख मंदिर है। रा, राज्य राजराजेश्वर मंदिर जो तंजौर जो तंजौर में है, वर्तमान तंजावुर तमिलनाडु में है। शिव मंदिर भूमरा यानी मध्य प्रदेश में है, भूमरा के मध्य प्रदेश के भूमरा में है। नटराज का मंदिर चिदम्बरम तमिलनाडु में है। नटराज का मंदिर कहाँ है? चिदम्बरम तमिलनाडु में। विरूपाक्ष मंदिर जो हम्पी कर्नाटक में है, विरूपाक्ष का मंदिर हम्पी कर्नाटक में है। काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी उत्तर प्रदेश में है। काशी विश्वनाथ मंदिर। शाक्त संप्रदाय के लोग शक्ति को इष्ट देवी मानकर पूजा करते थे। शैव धर्म के साथ शाक्त धर्म का घनिष्ठ संबंध रहा है। शाक्त धर्म की प्राचीनतम प्राचीनता भी शैव धर्म के समानता प्राग ऐतिहासिक युग तक जाती है। सैंधव सभ्यता में मातृ मातृदेवी की उपासना व्यापक रूप से प्रचलित थी। मातृदेवी की बहुसंख्यक मूर्तियाँ खुदाई से प्राप्त हुई है। वैदिक साहित्य से सरस्वती, अदिति, उषा, लक्ष्मी आदि देवियों के विषय में सूचना मिलती है। देवी महात्म्य का विस्तृत वर्णन महाभारत तथा पुराणों में से प्राप्त होता है। देवी की उपासना तीन रूपों में की जाती थी। ये रूप है शांत या सौम्य रूप, उग्र या प्रचंड रूप और काम या प्रधान रूप। सौम्य रूप में प्रति उमा, पार्वती, लक्ष्मी आदि है। उग्र रूप में चंडी, दुर्गा, भैरवी, कपाली आदि है। का, कपालिका एवं कालमुख संप्रदाय के लोग देवी के उग्र रूप की आराधना करते हैं। वैश वैष्णो देवी का मंदिर देवी के सौम्य रूप का मंदिर है। पश्चिमी बंगाल में उत्तर चौबीस परगना जिले में स्थित दक्षिणेश्वर काली मंदिर देवी के उग्र रूप का प्रतिनिधित्व करता है। असम का कामाख्या मंदिर देवी के काम प्रधान रूप का प्रतिनिधित्व करता है। प्रतिहार शासक महेंद्रपाल के लेखों में दुर्गा की महिषासुर मर्दिनी, का, कांचन देवी, अम्बा आदि नामों की स्तुति मिलती है। राष्ट्रकूट शासक अमोघवर्ष महालक्ष्मी का अन्य अन्य भक्त था। संजन लेख में ज्ञात होता है कि उसने एक बार अपने बाएँ हाथ की उंगली काटकर देवी को चढ़ा दी थी। श्रीहर्ष ने अपने ग्रंथ नैधीय चरित्र में सरस्वती मंत्र की महत्ता का प्रतिपादन किया है। संप्रति शाक्ता उपासना के तीन प्रमुख केंद्र है। ये है कश्मीर, कांची कांची एवं असम स्थित कामाख्या। असम स्थित कामाख्या कौल मत का प्रसिद्ध केंद्र है। शाक्त धर्म से संबंधित कुछ प्रमुख मंदिर है। वैष्णो देवी का मंदिर है जम्मू कश्मीर और जम्मू एवं कश्मीर में है। विंध्यवासिनी देवी का मंदिर है विंध्याचल उत्तर प्रदेश में है। चौसठ योगिनी का मंदिर है मुरैना में मध्य प्रदेश में है। पार्वती का मंदिर है नच नचना कुंठार मध्य प्रदेश में। कामाख्या मंदिर गुवाहाटी असम में है। दक्षिणेश्वर काली मंदिर उत्तर चौबीस परगना यानी पश्चिम बंगाल में स्थित है दक्षिणेश्वर काली मंदिर। प्राचीन भारत में विश्वोत्पत्ति विषयक धारणाओं के अनुसार चार युगों के चक्र का क्रम इस प्रकार है। इस, इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी कृत है, त्रेता है, द्वापर है और कली है। मतलब कृत, त्रेता, द्वापर और कली। प्राचीन भारत में विश्वोत्पत्ति विधेयक धारणाओं के अनुसार चार युगों के चक्र का क्रम इस प्रकार है, यानी कृत यानी सतयुग को कहा गया है, कृत यानी सतयुग को कहा गया, त्रेता हो गया, उसके बाद द्वापर युग है, उसके बाद कलयुग है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय का था? आंसर हो जाएगा मतयु मत मयूर। प्राचीन भारत में मत मयूर नाम का शैव संप्रदाय का उल्लेख मिलता है। अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव तथा आधा पार्वती प्रतीक है। आंसर हो जाएगा देव देव और उसकी शक्ति का शक्ति का योग का। प्राचीन काल में अर्धनारीश्वर के रूप में शिव की कल्पना की गई है, जो पुरुष एवं प्रकृति अथवा देव और उसकी शक्तियों के योग को दर्शाता है। शिव और पार्वती की संयुक्त मूर्तियाँ गुप्त गुप्त युग में और उनके पार्वती युग में विशेष रूप में उकेरी गई है। इस संयोग का वर्णन कालिदास ने कुमार संभव में, में अत्यंत यत्नपूर्वक किया है। शिव और पार्वती का परस्पर इतना तादात्म्य हुआ कि दोनों की सन्निहित मूर्ति अर्धनारीश्वर के रूप में समाज में चल पड़ी। नयनार कौन थे? नयनार थे शैव के उपासक थे। जय पूर्व महाकाल में भक्ति भावना का प्रसार प्रसार मुख्यतः दक्षिण भारत में, विशेषकर तमिल भाषी क्षेत्र में हुआ। तमिल भाषी क्षेत्र में भक्ति भावना को लोकप्रिय बनाने में दो संप्रदायों की प्रमुख भूमिका रही है। भगवान विष्णु की उपासना करने वाले विष्णु भक्त अलवार कहलाए और शिव की उपासना करने वाले शिव भक्त नयनार कहलाए। उन्होंने ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत प्रेम और संपन्न से मोक्ष प्राप्ति का मार्ग बताया और जाति जाति प्रथा एवं इसकी कठोरता का विरोध किया। नयनार कौन थे? नयनार थे शैव धर्म अनुयायी थे। निम्नलिखित में से कौन अलवार संत नहीं था? आंसर हो जाएगा बी तिरुज्ञान। पोयगई पुंडम एवं तिरुमंगई अलवार संत थे, जबकि तिरुज्ञान नयनार संत था। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका दे, देन अत्यधिक था? आंसर हो जाएगा गुप्त का। भागवत अथवा वैष्णव धर्म का चरमोत्कर्ष गुप्त राजाओं के शासनकाल में हुआ। गुप्त नरेश वैष्णव मतानुयायी थे तथा उन्होंने अब इसे अपना राजधर्म बनाया। अधिकांश गुप्त शासक परम भागवत की उपाधि धारण करते थे। विष्णु का वाहन गरुड़ गुप्तों का राज चिन्ह था। भागवत धर्म के प्रवर्तक थे। आंसर हो जाएगा बी कृष्ण। परंपरा अनुसार भागवत धर्म के प्रवर्तक विष्णु सात्वत वंशी कृष्ण थे, जिन्होंने वसुदेव का पुत्र होने के कारण वासुदेव कृष्ण कहा जाता है। वे मूलतः मथुरा के निवासी थे। छांदोग्य उपनिषद में इन्हें देवकी पुत्र तथा घोर अंगिरस का शिष्य बताया गया है। निम्न में किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? आंसर हो जाएगा छांदोग्य उपनिषद में। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की थी? आंसर होगा भागवतों ने। वैष्णव धर्म के प्रारंभिक रूप भागवत धर्म के अंतर्गत देवकी पुत्र भगवान वासुदेव कृष्ण की पूजे पूजन में दर्शित होता है, जो संभवतः छठी सदी छठी सदी ईसा पूर्व से पहले से स्थापित हो चुका था। वासुदेव जो कृष्ण का प्रारंभिक नाम था, पाणिनि के युग में प्रचलित था। उस युग में वासुदेव की उपासना करने वाले वासुदेवक यानी भागवत कहे जाते थे। निम्नलिखित में से किस देवता को कला में हल के लिए प्रदर्शित किया गया है? आंसर हो जाएगा बी बलराम को। भारतीय संस्कृति परंपरा के अनुरूप कला में हल के लिए कृष्ण के भाई बलराम को प्रदर्शित किया गया। उन्हें हलधर के नाम से भी जाना जाता है। भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूप की संख्या है। आंसर हो जाएगा सी नाइन। भागवत संप्रदाय में मोक्ष प्राप्ति के लिए नवधा यानी नौ भक्ति को मान्यता दी गई है। हेलियोडोरस का बेसन नगर अभिलेख संदर्भित है। आंसर हो जाएगा डी केवल वासुदेव से। भागवत धर्म में संबंधित प्रथम उपलब्ध प्रस्तर स्मारक विदिशा यानी बेसन नगर का गरुड़ स्तंभ है। इससे पता चलता है कि तक्षशिला के यवन शासक एंटियालकिड्स का राजदूत हेलियोडोरस ने भागवत धर्म ग्रहण किया तथा इस स्तंभ की स्थापना करवाकर उनकी पूजा की। इस पर उत्कीर्ण लेख में हेलियोडोरस को भागवत तथा वसुदेव को देव देवस अर्थात देवताओं का देवता कहा गया है। भागवत धर्म में संबंधित प्राचीनतम अभिलेख अभिलेखीय साक्ष्य है। आंसर हो जाएगा बी हेलियोडोरस का बेसन नगर अभिलेख। भागवत धर्म का ज्ञान सर्वप्रथम अभिलेख साक्ष्य है। आंसर हो जाएगा सी बेसन नगर का गरुड़ स्तंभ। बेसन नगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? आंसर हो जाएगा सोलह का सोलह का बी हो जाएगा तक्षशिला का निवासी था।
विष्णु के किस अवतार को सागर से पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित किया गया है? आंसर हो जाएगा वाराह अवतार। भगवान विष्णु ने दैत्य राज हिरण्यकश्यप का वध करने के लिए वाराह रूप धारण किया तथा उन, उनके चंगुल से धरती को छुड़वाया था। पौराणिक चित्रों में वाराह भगवान धरती को अपने दांतों के ऊपर संतुलित कर सागर से निकलते हुए दर्शाए गए हैं। इस अवतार में मानव शरीर पर वाराह का सिर और चार हाथ है, जो भगवान विष्णु की तरह शंख, चक्र, गदा और पद्म लिए हुए दैत्य हिरण्याक्ष से युद्ध कर रहे हैं। अतः विकल्प सी सही होता है। भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदायों में कौन सा विभेदक लक्षण है? आंसर हो जाएगा सी, वेदों की प्रामाणिकता में आस्था रखते हैं। राममूर्ति पाठक भारतीय दर्शन की समीक्षात्मक रूपरेखा के अनुसार आस्तिक और नास्तिक संप्रदाय के वर्गीकरण का आधार कभी वेद प्रामाण्य में विश्वास रहा है, जो कभी ईश्वर की सत्ता में विश्वास, परलोक की मान्यता थी, इस वर्गीकरण का आधार रही है। किंतु वेद प्रामाण्य में विश्वास ही इस वर्गीकरण का सर्वसम्मत आधार बन गया। अर्थात आस्तिक संप्रदाय वे हैं जो वेदों की प्रामाणिकता को मानते हैं तथा नास्तिक संप्रदाय वे हैं जो वेदों की प्रामाणिकता को नहीं मानते। निम्नलिखित में कौन सा मोक्ष के साधन के रूप में कार्य, कर्म तथा भक्ति के समान को महत्व देता है? इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी भगवत गीता। गीता में ज्ञान, कर्म तथा भक्ति को सम, समान महत्व दिया गया है। भगवत गीता में भगवान कृष्ण के द्वारा निम्नलिखित श्लोकों में इन तीनों का महत्व प्रतिपादित किया गया है। ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य मत्परा अन्येनैव योगेन मां ध्यायन्त उपासते तेषामहं समुद्धर्ता मृत्यु संसार सागरात् भवामि नचिरात् पार्थ मय्यावेशित चेतसाम। श्लोक में मध्य में कर्म से भक्ति तथा ज्ञान की महत्ता को प्रतिपादित किया गया है, जबकि अद्वैत वेदांत में आदि शंकराचार्य ने केवल ब्रह्मों को सत्य माना है, ईश्वर को नहीं माना, ईश्वर को नहीं। वेदांग में केवल भक्ति की प्रधानता है, जबकि तथा विशिष्टाद्वैतवाद वेदांत में भी केवल भक्ति को महत्व दिया गया है। मीमांसा केवल कर्म का प्रतिपादन करता है। अधोलिखित में कौन सा एक गीता का प्रमुख शिक्षा है? आंसर हो जाएगा डी, निष्काम कर्मयोग। गीता का कर्मयोग निष्काम कर्मयोग है। निष्काम कर्मयोग का अर्थ है कि हम कर्म को सदैव साध्य के रूप में देखें, उन्हें कभी भी साधन के रूप में न ग्रहण करें। हम कर्म तो करें किंतु कर्म फल में आस्तिक न रखे। गीत, गीता के निष्काम कर्मयोग से ज्ञान, भक्ति एवं कर्म का समन्वय होता है। गीता की प्रमुख शिक्षा निष्काम कर्मयोग का आदेश है। गीता स्वयं विभिन्न योग मार्गों का तुलनात्मक अध्ययन करके निष्काम कर्मयोग की श्रेष्ठता को स्वीकार करती है। आधुनिक युग में लोकमान्य तिलक, महात्मा गांधी आदि विचारकों ने कर्मयोग, विशेषतः निष्काम कर्मयोग को ही गीता का मुख्य शिक्षा स्वीकार किया है। भारतीय संस्कृति में निम्न में से किसे अनंग कहा गया है? आंसर हो जाएगा काम को। भारतीय संस्कृति में अनंग कामदेव को कहा गया है। कामदेव को हिंदू शास्त्रों में प्रेम, काम और दे, देवता माना गया है, जिनकी पत्नी रति है। इनके अन्य नाम है कर्दम, मन्मथ आदि हैं। निम्नलिखित में से कौन प्रस्थानत्रयी में सम्मिलित नहीं है? आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन प्रस्थानत्रयी में सम्मिलित नहीं है? आंसर हो जाएगा इसका भागवत। उपनिषद, ब्रह्मसूत्र और भगवत गीता को वेदांग की प्रस्थानत्रयी कहा जाता है, क्योंकि ये वेदांग के सर्वप्रमुख ग्रंथ है। इनमें इनमें भी उपनिषद मूल प्रस्थान है और शेष दो उन पर आधारित माने जाते हैं। वेदांग के आचार्यों में जिन्होंने ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिख लिखकर अपने अपने वेदांत संप्रदाय को प्रतिष्ठा की है, उनमें आदि शंकराचार्य सबसे प्राचीन है। वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया था। आंसर हो जाएगा डी, नैमिषारण्य। उत्तर प्रदेश के सीतापुर जनपद के नैमिष नैमिषारण्य में साठ हजार मुनियों का निवास माना जाता है। यहीं पर सूत गोस्वामी ने शौनक एवं अन्य मुनियों के समक्ष संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन तब किया जब वे यज्ञ संपन्न कर रहे थे। इसके पूर्व महाभारत कथा का वाचन वैशंपायन के राजा जयमेज जन्मेजय के लिए के लिए किया था। रामायण के किस कांड में राम और हनुमान की पहली भेंट का वर्णन है? आंसर हो जाएगा किष्किंधा कांड। रामायण के रचयिता वाल्मीकि थे। संस्कृत भाषा में रचित इस आदि काव्य में सात कांड अध्याय हैं। इसका चौथा कांड किष्किंधा कांड है, जिसमें राम और हनुवाई की हनुमान की भेंट तथा बाली वध एवं सुग्रीव के वानर शासक बनने का वर्णन है। कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? आंसर हो जाएगा शाक्त वंश, शाक्त कालिका पुराण शाक्त धर्म से संबंधित है। कालिका पुराण को काली पुराण तथा सती पुराण भी कहा जाता है। यदि हिंदू धर्म की शाक्तवाद परंपरा में प्रमुख उप पुराणों में से एक है।
सम्मिलित कीजिए एक सूचियों को नीचे कुटी को यहाँ सीधा आंसर इसका देख लेते हैं। देवता और पहचान, शिव का त्रिशूल है, विष्णु का चक्र है, गणेश जी का रस्सी तथा फंदा है, सरस्वती जी का वीणा है। पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में निकाली जाती है? आंसर हो जाएगा भगवान जगन्नाथ के। प्रतिवर्ष आषाढ़ माह में शुक्ल पक्ष में ओडिशा में पुरी में भगवान जगन्नाथ, कृष्ण, बलराम और सुभद्रा के सम्मान में रथ यात्रा निकाली जाती है। नासिक में कुंभ मेला निम्नलिखित में से किस एक नदी नदी तट पर लगता है? आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी। नासिक में प्रत्येक बारह वर्ष के अंतराल कुंभ मेला गोदावरी नदी के तट पर लगता है। कुंभ मेला नासिक के अतिरिक्त हरिद्वार में गंगा तट पर, प्रयागराज में गंगा और यमुना एवं विलुप्त सरस्वती के संगम स्थल तथा उज्जैन में शिप्रा नदी के तट पर लगता है। नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों के भक्ति धर्म के किस क्षेत्र में लोकप्रिय बनाया है? उत्तर भारत। नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों ने भक्ति धर्म को उत्तर भारत के क्षेत्र में लोकप्रिय बनाया था। इन्होंने साधारण तर्क वितर्क का सहारा लेकर रूढ़िवादी धर्म के कर्मकांडों तथा अन्य बनावटी पहलुओं और तत्कालीन समाज व्यवस्था की आलोचना की है। इन्होंने संसार का परित्याग करने का समर्थन किया है। इनके विचार से निराकार परम सत्य का चिंतन, मनन और उसके साथ एक हो जाने की अनुभूति ही मोक्ष का मार्ग है। इसलिए इन्होंने योगासन, प्राणायाम और चिंतन मनन जैसी प्रक्रियाओं के माध्यम से मन मन एवं शरीर के कठोर प्रशिक्षण देने का आवश्यकता पर बल दिया है। जैन धर्म पावापुरी से संबंधित है। हिंदू धर्म वाराणसी, इस्लाम धर्म मदीना, ईसाई धर्म वेटिकन। मदीना पश्चिमी सऊदी अरब अरब में हेजाज क्षेत्र रीजन में स्थित है। यह मक्का के बाद ईसाई धर्म का दूसरा पवित्रतम शहर है। वेटिकन सिटी इटली में स्थित स्थलरुद्ध संप्रभु देश है। इसका कुल क्षेत्रफल मात्र चौवालीस हेक्टेयर है, जो विश्व का सबसे छोटा जनसंख्या एवं क्षेत्रफल दोनों में स्वतंत्र देश है। यह रोम के बिशप बिशप ऑफ रोम, जिसे पोप भी कहा जाता है, के द्वारा शासित है। इसे रोमन कैथोलिक चर्च की राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। पावापुरी बिहार राज्य में स्थित जैनियों की पवित्रतम स्थल है। जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी की मृत्यु पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में यहीं पर हुई थी। वाराणसी, जिसे बनारस के नाम से भी जाना जाता है, गंगा नदी के बाएँ तट पर स्थित हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल है। यह प्राचीन काल में शिक्षा एवं संस्कृति का प्रमुख केंद्र रहा है।